दोस्तों, short straddle एक बहुत ही बेहतरीन स्ट्रेटजी होता है rangebound market के लिए, लेकिन बाय चांस market trending हो गया उस वक्त आपको कैसे फायर फाइट करना है, यानी स्ट्रेटजी को कैसे एडजस्ट करनी है, आज हम लोग डिस्कशन करेंगे। और आज मैं जो एडजस्टमेंट्स टेक्निक आपको सिखाऊंगा ये थोड़ा यूनिक तरीका होगा और ये एडजस्टमेंट्स टेक्निक में आपको लॉस होने का चांसेस बहुत ही कम है। तो वीडियो आप पूरा ध्यान से देखना, बीच-बीच में मैं कुछ टिप्स भी बताऊंगा एडजस्टमेंट्स का, तो इसलिए स्किप किए बिना वीडियो कंप्लीट करना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरा नाम है Rajiv LB Roy. अगर आप पहली बार हमारे चैनल देख रहे हो updex, देन प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में ये घंटी दबाना मत भूलिएगा, ताकि जब भी हम लोग ऐसा यूनिक और इंटरेस्टिंग वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही को मिले। तो चलिए अभी हम लोग short straddle adjustments सीखते हैं। तो पहले मैं बैक टेस्टिंग के लिए एक टाइम फ्रेम ले लेता हूं। जैसे ये जगह पर आप देखो, देखो अगर आपने यहां पर ट्रेड लिया होता, short straddle बनाया होता, तो उसके बाद देखो मार्केट धड़ाम से गिर गया। और यहाँ पर आप क्यों short straddle बनाते हैं, क्योंकि कुछ दिन पहले देखो यहाँ पर मार्केट rangebound था, ठीक है। तो आप तो यही सोच के यहाँ पर स्ट्रेटजी बनाते ना कि मार्केट और कुछ दिन rangebound रहेगा, तो हम लोग यहाँ पर एक short straddle बना देते हैं। एंड यहाँ पर अगर आपने ये straddle बनाया होता उसके बाद देखो आपको लॉस भुगतना पड़ता, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एडजस्ट कैसे करनी है ये स्ट्रेटजी वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और ये वीडियो एक्चुअली मैं बना रहा हूं क्योंकि बहुत सारा सब्सक्राइबर फ्रेंड ने मुझे रिक्वेस्ट किया कि short straddle adjustments का ऊपर वीडियो बनाइए, तो इसलिए आज मैं यहाँ पर ये वीडियो बना रहा हूँ। तो सीधा हम लोग ऑप्शन सिमुलेटर पर चलते हैं और हम लोग कब ट्रेड लेंगे, हम लोग ट्रेड लेंगे सिक्सटीन फरवरी को, ठीक है। तो सिक्सटीन फरवरी का मैं डेटा यहाँ पर पॉपुलेट कर लेता हूँ। ओके, सिक्सटीन फरवरी, लेकिन उस दिन थर्सडे है, एक्सपायरी है, तो हम लोग सेवनटीन को बना लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हम लोग पोजिशनल ट्रेड बना रहे हैं, इसीलिए हम लोग जिस दिन एक्सपायरी खत्म होगा मतलब उसका नेक्स्ट डे से नया एक्सपायरी में ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो हम लोग सेवनटीन फरवरी को ट्रेड बना रहे हैं और ये ट्रेड हम लोग निफ्टी पर बनाएंगे। एंड उस वक्त मतलब जब मार्केट खुला उस वक्त निफ्टी का स्पॉट है 17,940। तो जनरली पोजिशनल ट्रेड हम लोग 10 बजे का आसपास लेते हैं, तो मैं 10 बजे कर देता हूं और 10 बजे देखो स्पॉट 18,000 पर है, ठीक है। तो straddle बनाने से हम लोग क्या करेंगे, 18,000 का कॉल एंड पुट हम लोग शॉर्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये straddle बन गया। और यहाँ पर मैं पोजिशनल एडजस्टमेंट सिखा रहा हूँ। अगर आपको इंटरडे एडजस्टमेंट सीखना है, short straddle कैसे करनी है, तो उसका ऊपर एक वीडियो है, आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल में आके intraday short straddle यहाँ पर सर्च कर देना, वो वीडियो आ जाएगी।
तो एनीवे, तो यहाँ पर हम लोग पोजिशनल adjustments कर रहे हैं। और ये जो मैं टेक्निक बताऊंगा ना, ये हम लोग डेल्टा वैल्यू देख के Adjust करेंगे, ठीक है। तो कब करनी है और कितने बार करनी है और फर्दर adjustments कब नहीं करना है, मैं पूरा डिटेल्स बताऊंगा, आप सिर्फ बने रहो। तो ये तो straddle बन गया 18,000 का कॉल एंड पुट हम लोग शॉर्ट कर दिया। एंड उस वक्त देखो डेल्टा वैल्यू कितना है, एक का है 0.55, एक का है 0.45। हम लोग क्योंकि एटीएम ऑप्शंस को शॉर्ट कर रहे हैं तो डेल्टा वैल्यू जाहिर है कि 0.5 के आसपास ही होगा, ठीक है। तो adjustments हम लोग कब करेंगे, देखो short straddle में फर्स्ट जो adjustments होता है ना, फर्स्ट adjustments होता है जब ये दोनों स्ट्राइक में से किसी भी एक स्ट्राइक का डेल्टा वैल्यू 0.75 के आसपास चला जाता है, ठीक है। सो फर्स्ट एडजस्टमेंट इस वक्त होगा 0.75 के आसपास, इसका थोड़ा कम हो सकता है और इसका थोड़ा ज्यादा भी हो सकता है, ठीक है। सो प्लस माइनस आप 0.3 या 0.4 ले सकते हो। तो हम लोग 0.75 जब डेल्टा वैल्यू होगा किसी भी स्ट्राइक का, तब हम लोग adjustments पर उतर जाएंगे। तो चलिए अभी हम लोग थोड़ी देर एडवांस करके देखते हैं। हम लोग क्योंकि पोजिशनल ट्रेड बना रहे हैं, हम लोग 5-10 मिनट का ऐसे टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम लोग सीधा 2 घंटा बाद इसको देखेंगे, ठीक है। क्योंकि कोई कोई 5-10 मिनट का ऐसे देखते हैं, वो पॉसिबल भी नहीं है। लाइव market में आप अगर पोजिशनल ट्रेड बना रहे हो तो कौन बार बार ऐसे देखता रहा होगा market को, है कि नहीं। जो इंटरडे करते हैं उन लोग का बात अलग है, लेकिन हम लोग क्योंकि पोजिशनल कर रहे हैं तो सीधा मैं 2 घंटा एडवांस कर दिया। 12 बजे देखो डेल्टा वैल्यू उसी जगह पर है, 0.5 के आसपास है, तो हमें टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। और 2 घंटा मैं एडवांस कर दिया, 2 बजे का आसपास देखो डेल्टा वैल्यू ठीक ठाक ही है, रेंज में है, मतलब हमें कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आप ये देख के पैनिक मत होइएगा, 1279 का लॉस हो रहा है आपको, तो ये आपको नहीं देखना है फिलहाल के लिए। आप पोजिशनल ट्रेड बना रहे हो और आपने उसी दिन 2 बजे देखा कि लॉस हो रहा है, तो टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो हम लोग और 2 घंटा एडवांस करेंगे, 2 घंटा एडवांस मतलब नेक्स्ट डे चला जाएगा, ठीक है। सो नेक्स्ट डे 9:46 में देखो हम लोग को थोड़ा प्रॉफिट मिल रहा है। तो इसीलिए छोटा मोटा जो ये फ्लक्चुएशन है ना पीएनएल में, इसको आपको नजरअंदाज करना है। तो एनीवे अभी हम लोग और 2 घंटा एडवांस करके देखते हैं, ठीक है, हमें प्रॉफिट ही मिल रहा है, कोई टेंशन नहीं है। अभी देखो टाइम कितना हुआ? 146, पौने दो बजे का आसपास। डेल्टा वैल्यू कितना है? 0.73। So this is the right time to adjust our strategy. Adjust कैसे करेंगे? देखो, जो प्रॉफिट मेकिंग लेग है ना, उससे हम लोग एग्जिट कर जाएंगे। प्रॉफिट मेकिंग लेग मतलब ये जो कॉल ऑप्शन है, इससे हम लोग एग्जिट करेंगे। यहाँ पर तीन हजार छह सौ रुपए का हम लोग को प्रॉफिट मिल रहा है, तो सिंपली यहां से हम लोग एग्जिट करेंगे, ठीक है। और इसको एडजस्ट कैसे करेंगे हम लोग? इसका डेल्टा वैल्यू क्योंकि 0.73 है, तो हम लोग ऐसा एक कॉल ऑप्शन चुनेंगे जिससे हम लोग एग्जिट किया है ना, तो उसी साइड में आपको एडजस्ट करना होगा, ठीक है। तो ऐसा एक कॉल ऑप्शन चुनेंगे जिसका डेल्टा वैल्यू 0.73 के आजू बाजू में है। तो यहां पर आप देखो 0.73 का आसपास वाला डेल्टा वैल्यू कौन सी स्ट्राइक प्राइस का है, 17,750, इसका डेल्टा वैल्यू है 0.7, ठीक है। थोड़ा इधर उधर होगा, वैसे तो आप ये भी ले सकते हो 17,700, तो हम लोग ये नहीं लेंगे क्योंकि हमें इतना एग्रेसिव नहीं होना है फिलहाल के लिए। मार्केट धीरे धीरे गिर रहा है ना, तो हम लोग थोड़ा सा कम एग्रेसिव होके ये वाली कॉल ऑप्शन को राइट करेंगे, ठीक है। तो हम लोग 18,000 कॉल ऑप्शन से एग्जिट किया एंड अभी 17,750 का कॉल ऑप्शन को राइट करेंगे, ठीक है। तो अभी देखो ये दोनों जो ओपन पोजीशन है इसका डेल्टा वैल्यू है 0.7 के आसपास। तो नेक्स्ट टाइम आपको कब करना है एडजस्टमेंट्स? सेकेंड टाइम जो एडजस्टमेंट्स होगा वो तब होगा जब कोई भी एक ऑप्शंस का डेल्टा वैल्यू 0.9 के आसपास होगा, ठीक है। ये सेकेंड एडजस्टमेंट्स होगा एंड एग्जिट आपको कब करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो अभी तो हम लोग का एडजस्टमेंट्स हो गया फिलहाल के लिए, तो अभी हम लोग टाइम को थोड़ा बढ़ा देते हैं। सो दो घंटे बाद फिर से देखते हैं। दो घंटे बाद मतलब नेक्स्ट डे। नेक्स्ट डे देखो हमें थोड़ा सा प्रॉफिट मिल रहा है एक सौ नौ रुपए का, ठीक है। तो कोई इशू नहीं है, यहाँ पर डेल्टा वैल्यू उसी रेंज में है तो टेंशन नहीं है। अभी देखो कितना है, ये लगभग एट के आसपास चला गया, पॉइंट एट के आसपास, नाइन नहीं पहुंचा तो हम लोग कुछ नहीं करेंगे और दो घंटा एडवांस करेंगे। अभी भी कुछ नहीं हुआ, कोई इशू नहीं है। देन नेक्स्ट देखते हैं। अभी देखो नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे मतलब बाईस फरवरी को ये जो डेल्टा वैल्यू है कॉल ऑप्शन का डेल्टा वैल्यू, ये सॉरी ये पुट ऑप्शन का डेल्टा वैल्यू ये नाइन पर पहुंच गया, पॉइंट नाइन। तो अभी ये सही टाइम है, हमें फर्दर एडजस्ट करना होगा, ठीक है।
तो adjustments का टेक्निक तो सेम ही होगा, जिस ऑप्शन से हमें प्रॉफिट मिल रहा है वहां से हम लोग सिंपली एग्जिट करेंगे एंड जो लॉस मेकिंग लेग है उसको हम लोग एडजस्ट करेंगे। तो सेम टेक्निक ही होगा। ये पुट ऑप्शन है यहाँ पर, मार्केट क्योंकि नीचे जा रही है इसलिए पुट ऑप्शन का डेल्टा 0.9 पहुंचा, तो हमें और एक कॉल ऑप्शन को शॉर्ट करना है जिसका डेल्टा वैल्यू 0.9 के आसपास हो, ठीक है। तो अभी यहां पर देखो 0.9 वाला कॉल ऑप्शन कौन सा है, 17,500। तो सिंपली इसको हम लोग शॉर्ट कर देंगे, ठीक है। ये शॉर्ट करने से हमें 276 रुपीज का क्रेडिट मिल रही है। तो अब तक हम लोग दो बार एडजस्ट किया है ये स्ट्रेटजी को। देखो short straddle में मैक्सिमम आपको दो टाइम ही एडजस्ट करना है, इससे ज्यादा आपको एडजस्ट नहीं करना है, ठीक है। क्योंकि ये जो अभी स्ट्रेटजी बनाना है ये इन्वर्टेड स्ट्रैंगल है, ठीक है। इन्वर्टेड स्ट्रैंगल मतलब जो कॉल ऑप्शन आपने राइट किया वो नीचे साइड में है और पुट ऑप्शन अप साइड में है, तो ये इन्वर्टेड स्ट्रेटजी हो गया। तो इन्वर्टेड स्ट्रेटजी वैसे ही थोड़ा सा रिस्की होता है, तो इसलिए हम लोग सिर्फ दो बार ही इसको एडजस्ट करेंगे, तीसरा बार हम लोग एडजस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। इसमें आपको अगर प्रॉफिट मिलता है तो बहुत ही बढ़िया है, अगर थोड़ा सा लॉस भी होता है वो आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। Adjustments का मतलब क्या है? Adjustments का मतलब ये नहीं कि आप यहां से प्रॉफिट करके ही निकलोगे। Adjustments का मतलब होता है जो लॉस है वो मिनिमाइज हो, नहीं तो आप ब्रेक इवन पर भी अगर निकल जाते हो तो वो बहुत ही बढ़िया होता है, ठीक है। लॉस ज्यादा नहीं होना है, ठीक है। तो दो बार हम लोग तो एडजस्ट कर लिया, अभी हम लोग एग्जिट कब करेंगे? देखो एग्जिट करने का जो फंडा है ना वो बहुत ही सिंपल है। ये दोनों जो ओपन लेग है ना, ये दोनों ओपन लेग का डेल्टा वैल्यू अगर वन तक पहुंच गया तो आपको सिंपली यहां से एग्जिट करना है। इसका लॉजिक क्या है? क्योंकि डेल्टा वैल्यू अगर वन पर पहुंच गया, इसका मतलब है ये जो आपका ऑप्शन है it will behave like a future contract, ठीक है। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का डेल्टा वैल्यू कितना होता है? वन होता है। इसीलिए जब भी किसी भी एक लेग का डेल्टा वैल्यू ये वन पहुंच जाएगा तब हम लोग यहां से सिंपली एग्जिट करेंगे। चाहे वहां पर आपका प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है, दैट डजंट मैटर, आपको सिंपली यहां से एग्जिट करना है, ठीक है। तो चलिए अभी तो हम लोग फिलहाल थोड़ा सा प्रॉफिट में है, तो देखते हैं नेक्स्ट दो घंटे में हम लोग का प्रॉफिट हो रहा है या लॉस। देखो नेक्स्ट दो घंटे में ये जो डेल्टा वैल्यू है पुट ऑप्शन का, ये वन तक पहुंच गया, ठीक है। तो हम लोग का क्राइटेरिया फुलफिल हो गया, मतलब यहां पर हमें एग्जिट करना है। अभी देखो आपका प्रॉफिट कितना हो रहा है, 326। देखो मार्केट इतना तेजी से गिरा फिर भी आपको लॉस नहीं हो रहा है। So that is the beauty of adjustments. आपको एडजस्ट करना ही पड़ेगा। अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हो तो आपको एडजस्टमेंट्स तो आना ही चाहिए, ठीक है। और दोस्तों यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा एडजस्टमेंट्स के ऊपर मेरी एक बुक है option strategies with adjustments, Amazon पर उपलब्ध है। अगर आप सही तरीके से एडजस्टमेंट सीखना चाहते हो तो ये बुक आप ले सकते हो। यहाँ पर बहुत सारा एडजस्टमेंट्स टेक्निक सिखाया गया है, बहुत सारा स्ट्रेटजीज का, ठीक है। इसके अलावा मेरा एक कोर्स भी है एडजस्टमेंट्स के ऊपर, option strategy adjustments in Hindi, ये यूडेमी पर है। ये कोर्स का आप डिस्क्रिप्शन एक बार देख लेना, रिव्यू एक बार पढ़ लेना, अगर ठीक लगा तो ये वाला कोर्स भी आप कंसिडर कर सकते हो। तो एनीवे ऐसे ही आपको एडजस्टमेंट्स करना होगा short straddle को। ये एडजस्टमेंट्स टेक्निक आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करके बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो गुड लिखिएगा, अगर बहुत ही अच्छा लगा तो आउटस्टैंडिंग भी लिख सकते हो, और अगर आपको खराब लगा तो आप बैड भी लिख सकते हो, कोई इशू नहीं है। लेकिन आप कुछ रेस्पॉन्स जरूर देना, आपका रेस्पॉन्स सुन के मुझे अच्छा लगेगा। तो एनीवे आज के लिए इतना ही। Thank you, thanks for watching.